Hello BSc and MSc students, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद है आप लोग बहुत अच्छे होंगे। My name is Ashish Giri. आज के इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे, यदि आप BSc और MSc का थ्योरेटिकल एग्जाम पेपर देने जा रहे हैं तो आपको किन किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। काफ़ी सारे BSc और MSc के स्टूडेंट वीडियोस के नीचे कमेंट सेक्शन में एग्जाम पेपर से रिलेटेड कई सारे क्वेश्चंस पूछ रहे थे, तो मैं उन्हीं क्वेश्चंस के आंसर्स भी आपको इस वीडियो के अंदर शेयर करूंगा, साथ में अपना एक्सपीरियंस भी शेयर करूंगा। इसलिए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें, आपको काफ़ी कुछ जानने को मिलेगा। देखिए, एक स्टूडेंट का क्वेश्चन था कि सर, जैसे कि हमारा exam paper section A, section B, section C, three sections में डिवाइड रहता है। सेक्शन ए में शॉर्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं और अलग-अलग एग्जाम पैटर्न के अकॉर्डिंग किसी में शॉर्ट क्वेश्चन दो नंबर में पूछा जाता है, किसी में तीन नंबर में पूछा जाता है। जनरली शॉर्ट क्वेश्चन में बोला जाता है कि आप इसे पचास वर्ड में या सौ वर्ड के अंदर एक्सप्लेन कीजिए, तो उसमें उन्हें कितना पेज एक्सप्लेन करना चाहिए। ठीक है, जैसे मान लीजिए आपसे पूछा जाए दो नंबर में शॉर्ट क्वेश्चन में कि आपको पचास वर्ड में इसे एक्सप्लेन करना है, तो कितना आप एक्सप्लेन करेंगे। तो देखिए, मैं आपको इसका एक अच्छा तरीका बताता हूं। देखिए स्टूडेंट, जैसे ही आप अपने एग्जाम पेपर के रिटर्न कॉपी को ओपन करते हैं तो इस तरीके से आपको पेज दिखाई पड़ता है। अब आपको जब आपसे दो नंबर में शॉर्ट क्वेश्चन पूछा जाता है तो उसमें सबसे पहले ये देखिए कि शॉर्ट क्वेश्चन में कोई डायग्राम तो नहीं है। अगर कोई बायोलॉजी से रिलेटेड कोई डायग्राम है तो आपका काम आसान हो जाता है। आप यहाँ पर डायग्राम बना सकते हैं, कोने में एक बड़ा सा डायग्राम बना दीजिए, देन उसके बाद आप इस पूरे पेज में उसके बारे में एक्सप्लेन कर दीजिए। यानी कि लगभग एक पेज आपको इस तरीके से एक्सप्लेन कर देना है। ठीक है, इसके बाद कुछ बायोलॉजी स्टूडेंट का क्वेश्चन रहता है कि सर, क्या हम अपने एग्जाम पेपर में बायोलॉजी का डायग्राम बनाने के लिए कलरफुल पेन यूज कर सकते हैं या नहीं कर सकते। तो देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पर मैं आपको सिंपली कहना चाहूंगा, एग्जामिनर के सामने जितना अच्छा आप लोग डायग्राम रिप्रेजेंट करेंगे उतने ही अच्छे नंबर आपको मिलेंगे। तो कोशिश करें कि कलरफुल अच्छा डायग्राम बनाएं, लेकिन ध्यान रखें आपको रेड पेन का यूज नहीं करना है, बाकी सभी कलरफुल पेन आप यूज कर सकते हैं। एक चीज मैं आपको ये बता देता हूं कि अगर आप लोग हाईलाइटर का यूज करते हैं या फिर आप लोग जेल पेन का यूज करते हैं या स्पार्कल पेन का यूज करते हैं, स्केच पेन का यूज करते हैं, तो वो सब अवॉइड करें, क्योंकि उससे पेज खराब हो जाता है और गलती से अगर कोई डायग्राम गलत थोड़ा सा बन गया, टेढ़ा मेढ़ा बन गया, तो वहां पर भी गड़बड़ है। तो कोशिश करें कि बॉल पेन का यूज करें। ठीक है, बॉल पेन में अगर आपका कलर वेरिएशन है तो काफी बेहतर होगा। हेडिंग डालने के लिए आप लोग कलरफुल पेन का यूज कर सकते हैं। इसके बाद स्टूडेंट नंबर थर्ड पर आपको ये बता दूं कि जितनी अच्छी आपकी हैंड राइटिंग रहेगी उतने ही अच्छे नंबर आपको मिलेंगे। एग्जामिनर अच्छी हैंड राइटिंग और अच्छे डायग्राम से ज्यादा प्रभावित होते हैं और आपको अच्छे नंबर देते हैं। अगर मान लीजिए आपका लॉन्ग क्वेश्चन दस नंबर में है तो नौ नंबर या दस नंबर मिलने के चांसेस होते हैं यदि आप लोग अच्छी हैंड राइटिंग में चीजों को एक्सप्लेन करते हैं। तो हैंड राइटिंग बहुत ज़्यादा मैटर करता है। लेकिन काफ़ी सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो कहते हैं कि सर हैंड राइटिंग तो बहुत अच्छी है हमारी, लेकिन अगर हम हैंड राइटिंग अच्छी करने के चक्कर में हमारा टाइम बहुत ज़्यादा खत्म हो जाता है। यानी कि अगर हम हैंड राइटिंग अच्छी रखते हैं तो स्पीड कम हो जाती है लिखने की।
तो ऐसे स्टूडेंट को क्या करना चाहिए? ऐसे स्टूडेंट को स्टार्टिंग के कम से कम 12 पेज आप लोग अच्छी हैंडराइटिंग में एक्सप्लेन करें। इससे एग्जामिनर तुरंत समझ जाएगा कि हैंडराइटिंग अगर 12 पेज तक अच्छी रही है तो उसके बाद स्पीड में लिखने के चक्कर में ये राइटिंग इस तरीके से खराब हो गई है। इसके बाद काफ़ी सारे स्टूडेंट हैं जो कहते हैं कि सर जैसे हमारा पेपर तीन सेक्शंस में डिवाइड होता है, section A, section B, section C, तो हमें कौन से सेक्शंस को पहले अटेम्प्ट करना चाहिए, सेक्शन ए को या बी को या सी को, क्योंकि सेक्शन ए में जो है शॉर्ट क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, तो शॉर्ट क्वेश्चन आप लोग सबसे पहले एक्सप्लेन करें। देखिए अगर आप लोग एग्जाम पेपर के अकॉर्डिंग क्वेश्चन को सोल्व करोगे तो एग्जामिनर के लिए जो कॉपी चेक करता है उसके लिए काफी आसानी होगी। तो कोशिश करें कि सेक्शन ए से ही शुरुआत करें, शॉर्ट क्वेश्चन को ही पहले अटेम्प्ट करें। एक चीज मैं आपको बता देता हूं शॉर्ट क्वेश्चन के एडवांटेज के बारे में। शॉर्ट क्वेश्चन जनरली दो नंबर के या तीन नंबर के होते हैं और इसमें नंबर नहीं काटे जाते, यानी कि अगर आपने अच्छे से उसके बारे में एक्सप्लेन कर दिया है, अच्छे से डायग्राम बना दिया है, तो आपको कंप्लीट मार्क्स मिलते हैं। इसमें आपका नंबर डिडक्ट नहीं किया जाता है कि ऐसा नहीं है जैसे लॉन्ग क्वेश्चन में आप देखेंगे आप कितना भी अच्छा लिख लेते हैं, अगर दस नंबर का लॉन्ग क्वेश्चन आपने अच्छे से लिखा है तो आपको नौ नंबर मिल जाते हैं, यानी एक नंबर वहां पर भी डिडक्ट कर लिया जाता है। लेकिन शॉर्ट क्वेश्चन में आपके नंबर डिडक्ट नहीं होते, तो इसलिए कोशिश करें कि शॉर्ट क्वेश्चन अगर दस आ रहे हैं तो दस के दस आप लोग अच्छे से एक्सप्लेन करें और उसका डायग्राम भी अच्छे से बनाएं, वहां पर आपको कंप्लीट मार्क्स मिल जाएंगे। इसके बाद आप लोग सेक्शन बी, सेक्शन सी के क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर सकते हैं, क्योंकि काफी सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो एग्जाम पेपर तो अच्छी तरह से सॉल्व कर सकते हैं लेकिन उनके पास आखिरी में टाइम नहीं बचता, तो एक या दो लॉन्ग क्वेश्चन उनका छूट जाता है। तो इसलिए आप लोग ध्यान रखें स्टूडेंट की टाइम का विशेष रूप से ध्यान रखना है, किसी से बहुत ज्यादा बातचीत नहीं करनी है, कहीं और अपना समय व्यर्थ नहीं गंवाना है, आपको कंटिन्यू लिखते रहना है, ठीक है, क्योंकि तीन घंटे का समय मिलता है और जो तीन घंटा आपको मिलता है वो पूरी तरह से पर्याप्त होता है पूरा क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए, ठीक है। इसके बाद मैं आपको बता दूं कि कुछ स्टूडेंट एक बड़ी मिस्टेक करते हैं, उन्हें नहीं करना चाहिए। पेज भरने के चक्कर में वो स्टूडेंट जो है लाइन छोड़कर लिखना स्टार्ट कर देते हैं। मैं एग्जाम्पल के साथ आपको समझाता हूं। मान लीजिए कि आपके एग्जाम पेपर में लॉन्ग क्वेश्चन में आपको पता है कि भाई कम से कम पांच पेज लिखना है, तो पांच पेज भरने के लिए कई सारे स्टूडेंट एक लाइन में सबसे पहले लिख दिया अच्छी से, फिर उसके बाद ये लाइन छोड़ करके इस लाइन पर आ जाते हैं। तो ये मिस्टेक नहीं करना है, आपको पूरी तरह से अच्छे से लिखना है, सभी के सभी लाइनों में आपको भरना है, अदरवाइज एग्जामिनर भी उस चीज को देख रहा है कि आप कितने वर्ड्स में एक्सप्लेन कर रहे हो। कभी भी लाइन छोड़कर ना लिखे, जैसे आपने ऊपर ये लाइन लिखा है उसके बाद सेकंड नंबर पर इसमें भी लिखना है, इसमें भी लिखना है, ऐसा नहीं कि बीच वाली लाइन छोड़ करके फिर आपने यहाँ से स्टार्ट कर दिया, वो थोड़ा ऑकवर्ड भी लगेगा, ठीक है। तो आपको इस प्रकार से जैसे आउटलाइन भी आपको शो करना है तो आप लोग इस प्रकार से आउटलाइन शो करेंगे, वो ज़्यादा बेटर होगा। अगर आपके पास मान लीजिए कम समय है और ज़्यादा कुछ एक्सप्लेन करना है तो आप आउटलाइन के माध्यम से भी शो कर सकते हैं। ये मैं आपको एक एक्सपीरियंस शेयर कर रहा हूँ, ठीक है। इसके बाद कई सारे स्टूडेंट कमेंट सेक्शन में क्वेश्चन पूछते हैं कि जैसे सर हमारे एग्जाम पेपर में लॉन्ग क्वेश्चन पूछा जा रहा है और लॉन्ग क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि कम से कम 400 वर्ड्स में एक्सप्लेन करो, या एमएससी के एग्जाम पेपर में कहा जाता है कि 500 वर्ड्स में या 600 वर्ड्स में एक्सप्लेन करो, तो उसमें हमें कितने पेज भरने चाहिए, ठीक है, और डायग्राम के साथ। तो इसमें आपको ध्यान रखना है स्टूडेंट, अगर डायग्राम नहीं है और या डायग्राम है, इन सभी को मिला करके मैं आपको बताता हूं, कम से कम पाँच से छह पेज, अगर 400 वर्ड्स बोला गया है तो कम से कम मिनिमम आपको पाँच पेज भरने ही चाहिए। उसके बाद आप छह भी भर सकते हैं, सात भी भर सकते हैं अगर आपके पास टाइम बचा हुआ है तो। लेकिन कोशिश करें कि मिनिमम आपको लॉन्ग क्वेश्चन पाँच पेज जरूर भरें। इसके अलावा यदि मैं एमएससी के स्टूडेंट की बात करूं तो कम से कम आप लोग सात पेज जरूर भरें। लॉन्ग क्वेश्चन में कम से कम सात पेज भरना चाहिए अगर 500 या 600 वर्ड्स में आपसे पूछा जाता है। और सिर्फ मैंने आपसे कहा कि पेज भरने से मतलब नहीं है, हैंडराइटिंग का विशेष रूप से ध्यान रखें और जो क्वेश्चन पूछा गया है उसी के रिगार्डिंग आपको अच्छे से जानकारी देनी है और वही क्वेश्चंस अटेम्प्ट करें जिसके बारे में आप ज़्यादा लिख सकते हैं, जिसके बारे में आपके पास कंप्लीट इंफॉर्मेशन हो। इसके बाद कुछ स्टूडेंट कहते हैं सर टाइम मैनेजमेंट का बहुत प्रॉब्लम होता है, टाइम को मैनेज कैसे करें, क्योंकि एग्जाम पेपर में देखिए पहली बात मैं आपको ये बता दूं, जब भी आप एग्जाम पेपर देने के लिए जैसे ही आप कॉलेज के अंदर एंटर करते हैं तो सबसे बड़ा टास्क रहता है स्टूडेंट्स के लिए कि फटाफट अपना रोल नंबर देख करके अपना रूम नंबर फाइंड आउट करना है, किस रूम नंबर में हमारी सीट लगी हुई है। इसके बाद जैसे ही आप रूम नंबर फाइंड आउट करके अपनी सीट पर बैठते हो तो वहां पर एग्जामिनर आपको लिखने वाली जो रिटर्न कॉपी होती है वो आपको दे दी जाती है। वो रिटर्न कॉपी इसलिए दी जाती है ताकि आप अपना नाम, रोल नंबर, ये सब सारी जो बेसिक जानकारियां हैं पेपर में वो सब आप लोग अच्छे तरह से लिख लो। उसमें आप लोग बाद में समय गंवाने की जरूरत नहीं है। कई सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो बहुत देर में आते हैं, पंद्रह मिनट लेट आते हैं, तो सबसे पहले आ करके वो अपना नाम, क्लास, रोल नंबर ये सब भरने में लगा देते हैं समय। तो इसलिए आपका जो कीमती समय है, जो एग्जाम पेपर सॉल्व करने के लिए तीन घंटे दिए जाते हैं, उसमें से पंद्रह मिनट तो आपने यहीं पर वेस्ट कर दिए। तो इस चीज़ का विशेष रूप से ध्यान रखना है, जितने भी बिगिनर स्टूडेंट है, BSc फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट हैं, वो इस तरह की मिस्टेक्स करते हैं। आपको इस तरह की मिस्टेक्स नहीं करनी चाहिए, पहले ही आपको एग्जाम पेपर में चले जाना चाहिए। इसके बाद फाइनली देखिए, काफी सारे BSc या एमएससी के स्टूडेंट हैं, अगर आप लोग अपने एग्जाम पेपर के रिटर्न कॉपी को ध्यान से देखोगे, स्पेशली मैं अगर मैं BSc के स्टूडेंट की बात करूं तो कम से कम आपके पास 28 से 32 पेज होते हैं, ठीक है, जिसमें आपको लिखना होता है, आंसर देना होता है। वहीं यदि मैं एमएससी की बात करूं तो कम से कम 38 पेज आपको जरूर मिलेंगे, ठीक है, आपकी रिटर्न कॉपी में 38 पेज देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पर क्वेश्चन ये आता है कि सर क्या जरूरी है कि सभी के सभी पेज भर दिए जाएं? नहीं, पेज भरने पे आपको ध्यान नहीं देना है, बस आपको इस बात पर ध्यान देना है कि जो भी क्वेश्चंस आप अटेम्प्ट कर रहे हो, क्या आपने उसके बारे में कंप्लीट इंफॉर्मेशन जितना आपसे पूछा गया है वो सारे पॉइंट्स आपने एक्सप्लेन किए हैं या नहीं किए हैं, और कितनी अच्छी आपकी हैंडराइटिंग है, कितना अच्छा आपका डायग्राम है। यानी कि जो भी क्वेश्चन पूछा गया है आपने उसे अच्छी तरह से अगर एग्जामिनर के सामने रिप्रेजेंट किया है तो डेफिनेटली आपको कंप्लीट मार्क्स मिलते हैं। अगर आपके पास लॉन्ग क्वेश्चन में चॉइसेस मिली है, जैसे मान लीजिए सेक्शन सी में पांच क्वेश्चन है और आपसे बोला गया है कि मात्र आपको दो क्वेश्चन या तीन क्वेश्चन एक्सप्लेन करने हैं, तो वही क्वेश्चंस अटेम्प्ट करें जिसके बारे में आप अच्छे से एक्सप्लेन कर सकते हैं। और उसमें भी ध्यान रखें कि अगर किसी क्वेश्चन में डायग्राम आ रहा है तो डायग्राम वाला क्वेश्चन जरूर चूज करें, उससे आपका समय भी बचेगा और आप अच्छे से डायग्राम रिप्रेजेंट करके एग्जामिनर को एक साइकोलॉजिकली मैं आपको बता रहा हूं कि ये ज्यादा प्रभाव डालता है, ठीक है।
फाइनली जाते जाते स्टूडेंट मैं आपको कुछ सर्वाइवल टेक्निक भी बता देता हूं जो कि मैंने नाइन्थ क्लास में किया था। आप लोग मत करना, लेकिन फिर भी मैं आपको बता देता हूं। देखिए, जैसे मान लीजिए सेक्शन ए में आपसे टोटल दस क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, शॉर्ट क्वेश्चन, ठीक है, आपसे पूछे गए हैं शॉर्ट क्वेश्चन। एक क्वेश्चन आपसे दो नंबर में पूछा जा रहा है। आप सबसे पहले सेक्शन ए को ही अटेम्प्ट कर रहे हो, यानी कि सबसे पहले आप अपने एग्जाम पेपर के रिटर्न कॉपी में दस के दस शॉर्ट क्वेश्चन कवर करना चाहते हो, लेकिन आप देखते हैं कि दस में से सिर्फ आपको सात क्वेश्चन ही आते हैं। तो ऐसे में क्या होता है कि आप नंबर वाइज क्वेश्चन को अटेम्प्ट मत करना, ठीक है। जैसे मान लीजिए कि पहले पांचवा क्वेश्चन, उसके बाद दूसरा क्वेश्चन, और नंबरिंग भी आपको नहीं करनी है। तो इस प्रकार से आप क्या कर सकते हो, जैसे कि मान लीजिए आपको सात क्वेश्चन आते हैं, तो जो दूसरे नंबर वाला क्वेश्चन है उसे आप लास्ट में भी लिख सकते हो, उसका आंसर आप लास्ट में भी लिख सकते हो। यानी कि एक क्वेश्चन आपने दो बार कर दिया, वो भी बिना नंबरिंग के, ठीक है, नंबरिंग नहीं करनी है। तो ऐसे में एग्जामिनर इसके भी दो नंबर दे देगा, इसके भी दो नंबर देगा। ये किया भी था मैंने, लेकिन आप लोग मत करना, हालांकि मैंने आपको बता दिया है। मिलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टाटा।